ऑप्शन का Premium हमारे लिए महंगा है या सस्ता है, कैसे पता करें? अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं, निफ्टी, बैंक निफ्टी में ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं या फिर किसी स्टॉक में ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं, तो किस स्ट्राइक प्राइस का हम ऑप्शन बाइंग करें? अगर आप कॉल बाई करते हैं या पुट बाई करते हैं तो किस स्ट्राइक प्राइस का हम बाई करें कि वो हमारे लिए सस्ता पड़े? तो ये हम कैसे जानेंगे कि इस स्ट्राइक प्राइस का जो ऑप्शन का Premium है हमारे लिए महंगा है या सस्ता है? तो इस वीडियो में हम इस सीक्रेट को जानने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आर्यन पाल, Boom Trade में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम इस सीक्रेट को जानने वाले हैं कि कैसे हम पता करेंगे कि इस स्ट्राइक प्राइस का जो Premium है हमारे लिए सस्ता पड़ेगा या फिर महंगा पड़ेगा। तो हम इस सीक्रेट को कैसे जानेंगे? तो हम इसको जानेंगे Implied Volatility से, आईवी से। आईवी से हम पता करेंगे कि ऑप्शन का जो Premium है हमारे लिए महंगा है या सस्ता है। आईवी क्या होता है? आईवी के ऊपर मैंने डिटेल में इसके पिछले वाले वीडियो में मैंने समझाया हुआ है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, प्लीज़ जाकर के उसको देख लें। आईवी क्या होता है? जैसे मान लीजिए ये प्राइस की मूवमेंट है, इस तरह से प्राइस की मूवमेंट है, जितना प्राइस ये ऊपर गया है और जितना ये नीचे गया है, तो Implied Volatility क्या होती है? आपने वर्ड सुना होगा कि मार्केट बहुत वोलेटाइल है, मतलब कि बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हो रहा है, मतलब वोलेटाइल है। तो जितना ज़्यादा वोलेटाइल रहेगा उतना ज़्यादा आपका उसमें प्रॉफिट होगा। अगर आप ऑप्शन बायर हो तो अगर मार्केट वोलेटाइल है तो फटाक से ऊपर जाएगा तो आपका जो Premium है फटाक से बढ़ेगा, फटाक से नीचे आएगा, वोलेटाइल है। तो इसको बोलते हैं Implied Volatility. क्या होता है कि जो प्राइस का जो इस तरह से मूवमेंट होता है, ठीक है, एक बेस ले लेते हैं, जितना ये ऊपर गया है जितना ये नीचे आया है, तो इसका एवरेज प्राइस का वैल्यू उसको बोलते हैं Implied Volatility. जिसका हम एवरेज निकालेंगे तो उसको बोलेंगे Implied Volatility. ये आपकी जो वैल्यू निकलती है ये आपको नहीं निकालना है, ये आपको ऑप्शन चेन के डेटा में देखने को मिलेगा। ऑप्शन चेन के ऊपर जो मैंने लगभग 30 मिनट की वीडियो बना रखी है, जिसको मैंने डिटेल में स्टेप बाय स्टेप समझा रखी है कि ऑप्शन चेन का एनालिसिस कैसे करते हैं, उसमें ओआई क्या होता है, वॉल्यूम एनालिसिस क्या होता है, Implied Volatility क्या होता है, स्ट्राइक प्राइस क्या होता है, सारा चीज़ मैंने समझा रखा है, तो प्लीज़ जा करके उसको आप देख लें। तो Implied Volatility से हम पता करेंगे कि ऑप्शन का Premium हमारे लिए महंगा है या सस्ता है। तो चलिए आपको ले चलते हैं ऑप्शन चेन के डेटा पे और वहाँ पे हम देखते हैं कि Implied Volatility कहाँ देखते हैं। फिर हम आएंगे पीपीटी पे, फिर उसके माध्यम से समझाएंगे कि कैसे पता करेंगे कि महंगा है या सस्ता है। चलिए ऑप्शन चेन के डेटा पे ले चलते हैं आपको। आपको गूगल पे सर्च करना है nifty option chain, nifty option chain यहाँ पे सर्च कर देंगे तो पहली वेबसाइट आएगी एनएसई इंडिया की, उस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपको ऑप्शन चेन का पूरा डेटा आपको मिल जाएगा। यहाँ पे निफ्टी, यहाँ पे जहाँ लिखा है निफ्टी आपको देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा है निफ्टी, यहाँ पे लिखा है निफ्टी, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको बैंक निफ्टी भी मिल जाएगा। यहाँ पे जो यहाँ पे लिखा है सेलेक्ट, यहाँ पे क्लिक करेंगे आप सेलेक्ट पे तो आप किसी भी स्टॉक का ले सकते हैं। और ये रहा आपका एक्सपायरी डेट, आपका जो नज़दीकी एक्सपायरी है, जो वीकली एक्सपायरी है या फिर मंथली एक्सपायरी है, जो नज़दीकी अगर वीकली एक्सपायरी का देख रहे हैं तो यहाँ पे वीकली एक्सपायरी का आप डेट लगा सकते हैं, ठीक है। तो या जहाँ पे निफ्टी लिखा है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको बैंक निफ्टी का डेटा मिल जाएगा, और जहाँ पे लिखा है सेलेक्ट वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे स्टॉक का, जिस स्टॉक का चाहिए ऑप्शन चेन का डेटा वो मिल जाएगा। तो ठीक है, हम निफ्टी का देखते हैं। और ये रहा आपका नीचे पूरा ऑप्शन चेन का डेटा आपको नीचे यहाँ पे दिखने लगेगा, ठीक है। तो ये हमारा कॉल साइड का डेटा है, ये हमारा पुट साइड का डेटा है। नीचे आपके ये सारे स्ट्राइक प्राइस हैं, इधर कॉल का डेटा है, इधर पुट का डेटा है। तो यहाँ पे जो है ये रहा आपका आईवी, Implied Volatility, यहाँ पे हम आईवी देखेंगे। अब ये हमारा स्ट्राइक प्राइस है, तो हम अगर मान लीजिए निफ्टी ये सत्रह हज़ार पाँच सौ पे है, ठीक है, नीचे आते हैं थोड़ा और, अब यहाँ पे आते हैं। अब निफ्टी सत्रह हज़ार पाँच सौ के आसपास यहाँ पर है, तो अब हमारे लिए क्या हो जाता है, ये कॉल के लिए इन द मनी हो जाएगा, आईटीएम हो जाएगा, ये ओटीएम हो जाएगा। इस तरह से वाइट वाला पोर्शन जो रहेगा ओटीएम पुट साइड, और ये हो जाएगा आईटीएम, आईटीएम हो जाएगा हमारे लिए ये डार्क वाला, और ये जो गोला है ये सब हमारे लिए एट द मनी हो जाएगा, ठीक है। जिस अभी स्ट्राइक प्राइस पे क्लोज हुआ है वो हमारा एट द मनी हो जाएगा। तो हम हमें Implied Volatility देखना है इसका, तो Implied Volatility हमारा यहाँ पे आएगा, इस कॉलम में आएगा, ठीक है, चौथे कॉलम में आएगा। तो अगर हम यहाँ पे देखिए, अगर सत्रह हज़ार पाँच सौ का हमें कॉल बाई करना है तो हमें Implied Volatility देखना है, ठीक है। सत्रह हज़ार अगर पाँच सौ का कॉल बाई करना है हमें, तो इसका जो Implied Volatility होगा ये यहाँ पे देख रहे हैं अट्ठा अठारह दशमलव अट्ठावन, मतलब एटीन पॉइंट फाइव एट, ये हमारा यहाँ पे Implied Volatility हो जाएगा। इसे शायद इधर पुट का देख लेंगे हम, तो जिस स्ट्राइक प्राइस का आपको चाहिए कॉल आप खरीद रहे हैं उसका आप यहाँ पे आईबी देख सकते हैं। अब हम आईबी से कैसे पता करेंगे कि ये हमारे लिए सस्ता है या महंगा है, तो चलिए पीपीटी पे ले चलते हैं आपको। हम पीपीटी पे आ गए हैं। अब यहाँ पे हम देख समझते हैं कि जैसे एग्जांपल हमने निफ्टी का लिया था, एक्सपायरी हमने फरवरी का ले लिया है। आप जब भी वीडियो देख रहे हो, हमने यहाँ पे एक्सपायरी जिसका लिया है फरवरी का लिया है, नज़दीकी एक्सपायरी, आप ऑप्शन में आपको मैंने दिखाया था, ठीक है। अब यहाँ पे सी का स्ट्राइक प्राइस है सत्रह हज़ार पाँच सौ का सी और सत्रह हज़ार पाँच सौ का सी, लेकिन एक फरवरी का है एक्सपायरी, एक मार्च का है एक्सपायरी। आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, ठीक है, सत्रह हज़ार पाँच सौ का सी हमें बाई करना है, एक फरवरी का है, एक मार्च का है। लेकिन जो फरवरी का है वो दस रुपये में मिल रहा है हमें, और जो मार्च का है वो हमें बीस रुपये में मिल, मिल रहा है। लेकिन इसका जो आईबी है, Implied Volatility है, वो फरवरी वाले का तीस है और मार्च वाले का बीस है। तो अब हमारे लिए जो कॉल अगर बाई कर रहे हैं तो हमारे लिए कौन सा ऑप्शन सस्ता रहेगा, हमारे लिए सस्ता कौन सा है? आप बो, आप बोलोगे कि ये जो दस रुपये में मिल रहा है ये हमारे लिए सस्ता रहेगा, लेकिन गलत है। हमारे लिए सस्ता वही रहेगा जिसका सबसे कम आईबी रहेगा, ठीक है। भले यहाँ पे Premium हम बीस रुपये बीस रुपये दे रहे हैं, ज़्यादा दे रहे हैं, लेकिन जिसका सबसे कम आईवी रहेगा, Implied Volatility कम रहेगा जिसका, उस वो हमारे लिए ऑप्शन सस्ता रहेगा। कैसे? जब हम सस्ता ऑप्शन खरीदेंगे तभी तो हम महंगे में बेचेंगे। जब इसकी Implied Volatility बढ़ेगी तब ऑप्शन का Premium बढ़ेगा, तो हम वहाँ पे जब Premium बढ़ेगा तब हम वहाँ पे बेच के निकल जाएंगे। तो सिंपल ये जो प्रो टिप है इसको याद रखिए कि जिसका आईबी सबसे कम होगा वो हमारे लिए अच्छा, मतलब कि सस्ता Premium होगा, वो स्ट्राइक प्राइस का जो ऑप्शन Premium रहेगा वो हमारे लिए सस्ता रहेगा, ठीक है। तो भले ही आप ये फरवरी का दस रुपये मिल रहा है और सेम स्ट्राइक प्राइस का मार्च का बीस रुपये मिल रहा है, तो आप सोचेंगे बीस रुपये ज़्यादा महंगा है, दस रुपये वाला खरीद लेते हैं, लेकिन इसका Implied Volatility ज़्यादा है तो ये महंगा पड़ेगा हमें, जबकि इसका Implied Volatility बीस है तो ये हमारे लिए ऑप्शन सस्ता रहेगा। प्रो टिप क्या लिए आपके लिए है, हमेशा आईबी देखो, जिसका आईबी कम है वो हमारे लिए ऑप्शन का जो Premium है वो हमारे लिए सस्ता है, अगर आईबी ज़्यादा है तो Premium हमारे लिए महंगा है, ठीक है। How to decide whether you should buy the option, हम कैसे डिसाइड करेंगे कि हमें कौन सा ऑप्शन बाई बाई करना है, ठीक है। तो देखो, अगर आप ऑप्शन बायर हैं, अगर आप कॉल बाई करते हैं मतलब आप बुलिश हैं। जब आप कॉल बाई कर रहे हैं तो इसका मतलब आप बुलिश हैं। तो जैसे ही आपने कॉल बाई किया तो आपका जो आईबी है वो बढ़ना चाहिए, तभी आपको प्रॉफिट होगा, आपके जो Premium है वो बढ़ेगा और तभी आपका ऑप्शन में प्रॉफिट होगा। तो अगर आपने पुट बाई किया है, अगर आपने पुट बाई किया है, ठीक है, तो आप बीरिश हैं तो नीचे इसका Implied Volatility उस स्ट्राइक प्राइस का बढ़ना चाहिए। अगर आप ऑप्शन सेलर हैं, ठीक है, तो अगर आपने कॉल को सेल किया इसका मतलब आप बेरिश हैं, तो जो Implied Volatility है वो घटना चाहिए, तभी आपको प्रॉफिट होगा। क्योंकि जब Premium घटेगा, आपने 300 में सेल किया है तो Premium घटना चाहिए, Implied Volatility घटना चाहिए, तभी आपका उसमें प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो जो हमारा ये प्रो टिप है क्या है कि if you are option buyer IB must increase, मतलब आप अगर ऑप्शन बायर हैं तो Implied Volatility बढ़ना चाहिए, तभी आपका प्रॉफिट होगा। तो इस तरह से ट्रेडर हम यहाँ पे जानेंगे कि आईबी की मदद से हम पता कर सकते हैं कि हमारे लिए ऑप्शन महंगा है या सस्ता है। ऑप्शन चेन का डेटा कहाँ मिलेगा, सीधे आप गूगल पे जाके टाइप कर देना आपको nifty option chain analysis, वहाँ पे डेटा ओपन हो जाएगा एनएसई इंडिया वेबसाइट की, ठीक है। वहाँ पे जाके आप Implied Volatility देख सकते हैं। ऑप्शन चेन का डेटा अगर पूरा आपको सीखना है तो मैंने डिटेल वीडियो बना रखी है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे रखी है, प्लीज़ जा करके उसको देख लें। And finally thanks for watching. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में जिनको इस फ्री के कोर्स की जरूरत है। आप हमारा फ्री का ट्रेनिंग प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे नंबर दिख रहा होगा, उस नंबर पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।